तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं IUPAC Practice Questions की, तो चलिए स्टार्ट करते हैं ऐसा कि आप पीछे देख रहे हूंगे मेरे बोड पर कई सारे questions लिखे हुए हैं तो हमें क्या करना है, एक question इनमें से मैं solve करूंगा और बाकी आपको करना है आपको बस इतना सा काम करना है, इस वीडियो को post करना है और एक एक question को solve करना है और आपके answer match करने, कि हमारे कितने answers सही हुए हैं और कितने गलत हुए हैं चलिए start करते हैं मैं यहाँ पर अपना fourth question से solve करूँगा क्योंकि first question थोड़ा simple सा है और fourth question थोड़ा difficult सा लग रहा है बड़ा सा लग रहा है मैं fourth question को यहाँ पर solve करने की कोशिश करता हूं तो वही हमारा format याद होना चाहिए सबसे पहले तो हमारा format क्या होता है P1, P2, L, S1, S2 और पहली step क्या है selection of principal functional group इस compound को अगर मैं देखूं तो मेरे पास दो functional group देख रहा है एक ketone देख गहा है और दूसरा क्या देख रहा है अमाई देख रहा है तो यहाँ पर यहाँ पर एक functional group ketone है और दूसरा क्या है عمाई है तो मुझे उन में से यह select करना पड़ेगा कि कौन मेरा principal functional group होगा तो मुझे move करना पड़ेगा priority order पर priority order में जो उपर आ रहा हो adulter क्या हो जाएगा principle functional ग्रॉप तो second step मैं करना है, option of principle carbon chain, principle carbon chain का selection कुछ इस तरह से करना है, कि principle functional group पूष में covered हो जाए, तो मेरी प्रेंसीपल carbon chain, इस तरह से हो चुकी है, select, third क्या USD करना है, step third आती है, numbering, numbering को इस तरह से करूं कि principle function group को minimum numbering मिले, मैंने numbering करना स्टार्ट हुआ यहां से पहला दूसरा तीसरा चोथा पांचरा और छट वक्त तो यह मेरी नंबरिंग हो चुकी है अब मुझे अपने फॉर्मेट को फॉलो करना है जो भी PCC के बहार आ होगो मेरे लिए सब्सिट्वेंट हो जाएगा उसका मैं प्रिफिक्स पीवन यूज करने वाला हूं तो PCC के बहार मेरे अमाइन गुरुप आ रहा है और अमाइन का प्रिफिक्स क्या होता है अमाइनो कितनी पोजिशन पर आ रहा है फॉर्ट पोजिशन पर तो मैं इसका पी करना है इस वीडियो को बोर्स करना है कितनी आपको क्या करना है इस वीडियो को पोस्ट करना है और धीरे धीरे question को solve करना है तो मैं हट रहा हूँ यहां से और आप जल्दी से ले लेजिए इसका screenshot और आप solve करना स्टार्ट करें तो आपने solve कर लिया होगा ऐसा मैं माल लेता हूँ और चलते हैं solve करते हैं इन questions को यहां पर अगर first question को अगर मैं दीखूँ तो सबसे पहले मुझे क्या करना है principal function group का selection यहां पर कोई function group नहीं है second step principal carbon chain का selection मुझे यहां पर एक carbon chain दिख रही है तो वही मेरी क्या हो जाई ही principal carbon chain third step करना है मुझे numbering numbering में करूँगा 1,2 या 3 या फिर 1,2,3 same numbering आ रही है कोई problem नहीं आप कोई भी किसी भी तरीके से numbering कर सकते हो then हम नाम लिखना स्टार्ट करते हैं P1 यहां पर कुछ है नहीं P2 हम use करेंगे नहीं एल कितने carbon atom है तीन carbon atom है उसके लिए मैं क्या use करूँगा प्रोप सभी के सभी single wanted है इसलिए मैं क्या use करूँगा and as to principal functional group का suffix होता है हमारे पास कोई principal functional group नहीं है तो इसका नाम क्या हो जाएगा propane second question को अगर देखें तो second question में भी वही तीन step follow करनी है पहले step में principal functional group का selection second question को जब मैंने देखा तो कोई functional group यहां पर present नहीं है second step क्या करना है मुझे second step मुझे principal carbon chain का selection करना है तो मैंने carbon chain यहां से select करना है थार्ड step में मुझे क्या करना है numbering नम्बरिंग को जिस तरह से करना है कि principal functional group है तो उसे minion numbering मिले multiple one को minion मिले, substitute को minion मिले तो यहां से मैंने numbering करना है पहला, दूसरा, तीसरा और चोधा तो यह substitute है मेरे पास second position पर इसका नाम क्या होता है, chloro तो इसका nomenclature अगर करें तो second पर क्या आ रहा है, chloro P2 हम यहां पर use करेंगे नहीं, कितने carbon atom है, PCC में 4, तो इसके लिए हम क्या use करेंगे, but, सभी single bonded है N, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, 2 chlorobutene, third question पर अगर move करें, तो third question में सबसे पहले मुझे select करना है principal functional group, मुझे यहां पर एक functional group देख रहा है, वो क्या है, carboxylic acid, वही मेरा principal functional group हो जाएगा second step, मुझे carbon chain का selection करना है, तो यह मेरा पहला step, यह principal functional group हो गया, second step, principal carbon chain, यहां से मेरी start हो जाएगी and यहां पर मैं move करूँगा आगे, तो यह मेरी principal carbon chain select हो गई है, third step में numbering करना है, numbering को इस तरह से करनी है, कि principal functional group को minimum number मिले तो मैंने यहां से अपनी numbering करना start हुआ, first, second और third, तो मेरे PCC में total 3 carbon atom आ रहे हैं, कोई substitute नहीं है, मतलब मैं P1 यहां पर use नहीं करूँगा, cyclic compound नहीं है मेरा, इसलिए P2 use नहीं करूँगा, कितने carbon atom है PCC में, 3, तो इसके लिए मैं क्या use करूँगा, prop, सभी के सभी single wanted हैं, इसलिए मैं use करूँगा, मैंने यहां पर carbon gen select कर ली है, मेरा principal function group है, carboxylic acid, सबसे पहले मैं P1 देखूँगा, कोई substitute नहीं है यहां पर, second, हमारा compound cyclic नहीं है, इसलिए मैं P2 use नहीं करूँगा, कितने carbon atom है PCC में, 3, तो इसके लिए मैं use करूँगा, prop, सभी के सभी single bonded हैं, इस इसलिए क्या होता है, suffix of principal function group, तो यहां पर functional group क्या है मेरे पास, carboxylic acid, तो उसका मुझे suffix use करना है, उसका suffix क्या होता है, oic acid, तो मैं यहां पर use करूँगा, propane 1 oic acid, आप इसे इस तरह से भी लिख सकते हो, propanoic acid वो भी सही होगा, अगर आप यहां पर number mention नहीं करते हो, त position पर आ रहा है, mass move करते हैं, fourth question हमने solve कर लिया है, fifth question पर अगर move करें, fifth तोड़ा बड़ा सा दिख रहा है, लेकिन घबराना नहीं है, सब आसान है, वही तीन step में हम इसको solve करेंगे, तो पहली step क्या है, selection of principal functional group, यहां पर मुझे functional group देखें, तो यहां पर मुझे एक functional group देख कर रहा है, वो क्या है मेरे पास, alcohol, तो यह मेरा क्या हो जाएगा, principal functional group, second step क्या करना है, principal carbon chain का selection, principal carbon chain का selection कुछ इस तरह से करना है, कि उसमें principal functional group covered हो जाए, यहां पर हम principal functional group की बात करें, alcohol है, जो की carbon containing नहीं है, तो जिस carbon से OH connected होगा, उस carbon को मुझे दोनों साइट से क्या करना ह तो मैंने यहां पर PCC select करना, start करा, यहां पर move करा, यहां पर मैं terminal पर आया, तो मेरे पास दो रास्ते हैं move करने के, या तो मैं उपर move करूँ, दोनों जगे सेम आ रहा है, तो मैं कहीं पर भी move कर सकता हूँ, मैं उपर move करना हूँ, तो यह पूरा मेरे लिए क्या हो गया, substitute ह हो गया और यह क्या है complex substituent तो complex substituent का नाम लिखना हमने सीखा था तो यहाँ पर इसका नाम क्या हो जाएगा सबसे पहले में इसकी carbon chain select करूँगा इसको numbering करूँगा पहला दूसरा दूसरे पर एक substituent आ रहा है chloro तो इसका नाम हो जाएगा 2 chloro ethile यह कितनी position पर आ रहा है इसकी numbering करनी पड़ेगी पहले तो numbering हम करते हैं 1,2,3,4,5 और यह भी मेरे लिए क्या एक substituent है तो मेरे पास 2 substituent है एक 2 chloro ethile and 2 chloro तो alphabetically जो पहले आ रहा होगा उसका मैं P1 पहले लिख दूँगा तो chloro पहले आता है तो इसका नाम होगा 5 chloro 3 पर 2 chloro ethile pentane 1 all pentane इसलिए यूज़ किया क्योंकि सारे के सारे single bonded थे और second position पर मेरा all आ रहा है तो क्या हो जाएगा pentane 2 all mass move करते हैं questions बस एक question पर अगर move करें तो सबसे पहले principal functional group को ढूणना है यहाँ पर मेरे पास दो functional group है एक aldehyde है और दूसरा amine है तो मुझे priority order पर move करना पड़ेगा जो priority order में उपर आ रहा होगा वो मेरे लिए principal functional group हो जाएगा priority order के according aldehyde मेरे लिए principal functional group हो चुका है और amine मेरे लिए क्या हो चुका है substitute हो चुका है तो second step principal carbon chain का selection principal carbon chain का selection कुछ इस तरह से करूँगा कि मेरा principal function group का carbon उसमें covered हो जाए तो यहाँ से मैंने अपनी principal carbon chain बनाना स्टार्ट करी मेरे पास एक ही direction है move करने के लिए मैं move करता गया और मेरी PCC select हो चुकी है third step में मुझे numbering करना है numbering कुछ इस तरह से करना है कि principal function group को minimum number मिले तो मैंने यहाँ से numbering करना स्टार्ट किया 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है यहाँ पर मेरे लिए यह amino क्या है substitute है तो इसके लिए मैं prefix यूज़ करूँगा यह third position पर आ रहा है तो इसका नाम हो जाएगा 3 amino ठीक है पीटू यहाँ पर यूज़ करेंगे नहीं L कितने carbon atom है 5 तो इसके लिए मैं यूज़ करूँगा pen सभी के सभी single bonded है नहीं सर यहाँ पर एक double bonded आ रहा है double bonded third position पर आ रहा है तो मैं यूज़ करूँगा pen 3-1-L क्योंकि इसका suffix क्या होता है L होता है aldehyde का तो मैंने यहाँ भी यूज़ किया 1-L तो इसका नाम हो गया 3 amino pen 3-1-L next question पर अगर move करें यहाँ पर तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे slack करना है कि मेरा functional group कौन सा होगा यहाँ पर मुझे 2 functional group देखने को मिल रहा है एक तो aldehyde देखने को मिल रहा है और एक amide देखने को मिल रहा है तो मुझे उस functional group को select करना पड़ेगा जो priority order में उपर आ रहा होगा तो amide और aldehyde में अगर बात करें तो amide उपर आता है तो मैं यहाँ पर amide को principal functional group select कर लूँगा second step principal carbon chain का selection principal carbon chain का selection कुछ इस तरह से करूँगा कि principal functional group उसमें covered हो जाए तो यह मेरे लिए क्या हो जाएगा मेरी principal carbon chain हो जाएगी third numbering एक ही carbon है यही पर numbering कर दी one ठीक है तो अब इसका नाम लिखना स्टार्ट करते है कोई यहाँ पर prefix one नहीं है कोई substitute नहीं है तो हम P1 नहीं लिखेंगे cyclic compound नहीं है P2 नहीं लिखेंगे कितने carbon atom है PCC में one तो इसके लिए use करूँगा mid सभी के सभी single wanted होंगे and इसका suffix amide का suffix क्या होता है amide तो इसका नाम हो जाएगा methane one amide या फिर methane amide next question पर अगर move करें तो add question हमारे पास यहाँ पर आ रहा है तो यह सबसे पहले मुझे principal functional group को select करना पड़ेगा तो यहाँ पर मुझे सिर्फ एक functional group देखने को मिल रहा है वो क्या है मेरे पास acid तो सबसे पहले मुझे इसे principal functional group मान लूँगा second step में मुझे क्या करना है principal carbon chain का selection principal carbon chain का selection में कुछ इस तरह से करूँगा कि principal functional group का carbon उसमें covered हो जाए तो यहाँ से मैंने अपनी principal carbon chain को बनाना start किया यहाँ पर आया तो मेरे पास दो terminal है या तो मैं ऊपर move कर सकता हूँ या नीचे move कर सकता हूँ ऊपर move करने से जब भी मैं carbon chain को select करूँगा तो मेरे पास order मुझे याद होना चाहिए कि order में किस तरह से मैं arrange करता हूँ priority order क्या होते है जब मैं carbon chain को select करता हूँ तो याद करो जब हमने principal carbon chain को select करने का order याद करा था को कुछ इस तरह से था कि principal functional group उसमें covered हो जाए जाए से ज़्यादा multiple bond covered हो जाए यहाँ पर इस side कोई functional group नहीं है इधर भी कोई functional group नहीं है उपर जाता हूँ तो यहाँ पर मेरे एक triple bond covered हो रहा है नीचे जा रहा हूँ तो मेरे एक double bond covered हो रहा है मतलब दोनों side मेरे पास एक-एक double bond या triple bond covered हो रहा है एक-एक multiple bond covered हो रहा है then मुझे move करना पढ़ेगा ज़्यादा carbon atoms पर उपर move करता हूँ तो 3 carbon atom covered होते हैं फॉहिशाग रोग को मिन्यों नम्ब्र में मिले तो मैंने यहां से अपनी नम्बरिंग स्टाट करी one two three four five और six यह मेरे लिए पूरा क्या हो गया सब्सिट्टुएंट यह complex सब्सिटुएंट है complex सब्सिटुएंट का नाम लिखना हमें बदा है यह फ्री वैलेंसी को हमने कार्बन चैनल करी नम्बरिंग करना सब्सिट किया वन टू तो इसका नाम क्या हो जाएगा इतना उसका हम हो जाएगा हमारे लिए कि यहां पर ήταν कि करेंगे यहां पर हमारे पास फर ट्रिपल बॉंड रहा है तो हम यूश करेंगे 5 जा oic acid क्योंकि oic acid क्या है suffix है carboxylic acid का next move करते है last question पर हमारे तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास दो functional group देखने को मिल रहा है दोनों के दोनों aldehyde हैं तो यहाँ पर यह भी मेरा principal function group होगा और यह भी मेरा principal function group होगा दूसरा step आता है carbon chain का selection carbon chain का selection कुछ इस तरह से करूँगा कि उसमें principal function group covered हो जाए मतलब मैं यहाँ से अपनी carbon chain को start करूँगा यहाँ पर में खतम कर दूँगा तो यह मेरी principal carbon chain select हो चुकी है क्योंकि principal carbon chain select करने का order यही था कि principal function group उसमें covered हो जाए अगर आपकी compound में एक से ज़्यादा carbon containing principal function group आते हैं तो आपकी carbon chain principal function group के carbon से start होगी पहले से और दूसरे principal function group के carbon पर जाकर खत्म हो जाएगी तो यह पूरा मेरे लिए क्या हो गया? सब्सिटोंट हो गया, complex सब्सिटोंट हो गया, इसका नाम क्या होगा? इसका नाम होगा सर, इसको numbering करना स्टार्ट करूँगा, 1, 2, इसका यह complex सब्सिटोंट है, तो इसका prefix लोगा hydroxy, तो इसका नाम हो जाएगा 2 hydroxy, इताई, यह कितनी position पर आएगा? numbering करना स्टार्ट करूँगा, 1, 2, और 3, उसका नाम हो जाएगा, second position पर आ रहा है मेरे पास, 2 hydroxy, इताई, then P1 कवर्ड हो चुका है हमारे पास, P2 हम यहाँ पर use करेंगे नहीं, then L कितने carbon atom है PCC में? 3 carbon atom है, तो उसके रहे मैं use करूँगा prop, सभी के सभी single bonded है, and और यहाँ पर मुझे इनके number mention करने पड़ेंगे, तो यह 1 और 3 पर आ रहे हैं, तो 1, 3, डाई, L, आप सभी ने इनको question को solve कर लिया होगा, और comment करकर बताएं किसके कितने question सही हुए हैं, इस वीडियो में यही तक जे हो!